हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। दोस्तों, अभी अभी एम्स की तरफ से आप सभी लोगों के लिए नई अपडेट यहां पे लेकर आ चुका हूं। जी हां दोस्तों, AIIMS NORCET 6 Bharti 2024। दोस्तों, एम्स की तरफ से नर्सिंग ऑफिसर नॉरसेट 6 का यहाँ पे विज्ञापन निकाला गया था। इसमें अभी अभी नई अपडेट निकल के आ रही है, एप्लीकेशन स्टेटस आ चुका है। आप लोग दोस्तों 31 मार्च तक जो है एप्लीकेशन स्टेटस यहाँ पे देख पाएंगे। तो जी हाँ, एम्स की तरफ से नॉरसेट 6 की यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। नर्सिंग ऑफिसर के लिए वैकेंसी निकाली गई है। ये बिल्कुल परमानेंट सरकारी नौकरी है, पूरे भारत से फॉर्म को अप्लाई कर सकती हो। इसमें दोस्तों एम्स नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है। इसके अलावा 4 सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल की भी यहाँ पे वैकेंसी है। टोटल अगर हम बात करते हैं तो कितने पद हैं अभी क्लियर नहीं है, लेकिन एक्सपेक्टेड कितने पद हो सकते हैं तो 3000 से लेकर 3500 प्लस यहाँ पे पद यहाँ पे होने वाले हैं। बाकी इसमें नई अपडेट निकल के आ रही है। आज है 28 मार्च, अभी अभी जो है एप्लीकेशन स्टेटस आ चुका है, लिंक यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है, इसके लिए ऑफिशियल नोटिस यहाँ पे आ चुका है। बाकी आप लोग एप्लीकेशन स्टेटस जो है 31 मार्च शाम को 5 बजे तक देख पाएंगे। और अगर आप लोगों का जो एप्लीकेशन फॉर्म है रिजेक्ट हो जाता है तो उसे आप लोग सुधार जो है 31 मार्च तक कर पाएंगे। तो कैसे एप्लीकेशन स्टेटस देखना है, कैसे नोटिस देखना है, ए टू जेड सारी जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले एम्स की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों आपको जाना है गूगल पर। जैसे आप लोग गूगल पर जाओगे, यहाँ पे गूगल सर्च बॉक्स पर आपको सर्च करना है एम्स। जैसे आप लोग सर्च करोगे एम्स एग्जाम्स का ऑप्शन आ जाएगा, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे नई पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पे सबसे पहले देखिए इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट, यहाँ पे जो भी इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट है आपको मिल जाएगी, लेकिन आपको जाना है रिक्रूटमेंट पेज पर। यहाँ पे देखिए रिक्रूटमेंट का पेज है, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे रिक्रूटमेंट पेज पर क्लिक करोगे यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा नर्सिंग ऑफिसर, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पे देख सकती हो nursing officer recruitment common eligibility test NORCET 6, इस पे आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे लॉगिन पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगी। यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट अपडेट मिल जाएगी, वैकेंसी के डिटेल्स मिल जाएगी, टोल फ्री नंबर मिल जाएगा, आप लोग इनसे संपर्क भी कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट वाले ऑप्शन पे आओगे तो देखिए न्यू करके ऑप्शन है, corrigendum number zero nine oblique twenty twenty four NORCET six regarding application form status. तो जैसे आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो corrigendum notice number zero nine oblique twenty twenty four application status regarding यहाँ पे नोटिस पब्लिश की गई है।
इस नोटिस को देखिए, All India Institute of Medical Sciences New Delhi, NORCET six, date mention है थर्टीन मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर और ये नोटिस नंबर है, पढ़ लेना, कॉरिजेंडम नंबर है zero nine oblique twenty twenty four. यहाँ पे बताया गया है कि जो आप लोगों की वैकेंसी निकाली गई है नॉर्सेट सिक्स, इसमें एम्स की, एम्स नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है और इसके अलावा सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल में नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है जो कि नॉर्सेट सिक्स के माध्यम से भरी जाएगी। इसका प्री एग्जाम होगा, फिर मेंस एग्जाम होगा और इसी के बेस पर आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। इसका पहले देखिए एप्लीकेशन स्टेटस जो है आने वाला था 25 मार्च को और इसकी जो क्लोजिंग डेट थी 29 मार्च शाम को 5 बजे तक रखी गई थी। इसमें इन्होंने न्यू डेट जारी किया था और बताया था कि अब आप लोगों का जो एप्लीकेशन स्टेटस है 28 मार्च को जारी कर दिया जाएगा। तो आज है 28 मार्च। अभी भी दोस्तों आप लोगों का एप्लीकेशन स्टेटस आ चुका है, लिंक यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है, आप लोग एप्लीकेशन स्टेटस यहाँ पे देख पाएंगे। तो आज है 28 मार्च, आज से आप लोग एप्लीकेशन स्टेटस देख पाएंगे। क्लोजिंग डेट क्या है तो 31 मार्च शाम को 5 बजे तक रखा गया है, यानी कि 31 मार्च 5 पीएम तक आप लोग अपना एप्लीकेशन स्टेटस देख पाएंगे। और अगर एप्लीकेशन स्टेटस में इमेज या सिग्नेचर या कुछ अन्य रीजन से आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है रिजेक्ट होता है तो उसे आप लोग 31 मार्च शाम को 5 बजे तक सुधार यहाँ पे कर पाएंगे। क्लियर हो चुका है। तो मैंने आपको अच्छे से सारी जानकारी दे दी है। बाकी इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पे है, इंपॉर्टेंट डेट्स नॉर्सेट सिक्स है, इस पर क्लिक करके इंपॉर्टेंट डेट के बारे में जानकारी देख लेना। मैंने आपको बता दिया कि आज है 28 मार्च, एप्लीकेशन स्टेटस आ चुका है। एप्लीकेशन स्टेटस आप लोग थर्टी वन मार्च तक देख पाएंगे। यहाँ पे जो 29 मार्च है इसमें उन्होंने बता दिया कि 31 मार्च तक आप लोग 31 मार्च तक आप लोग एप्लीकेशन स्टेटस देख पाएंगे। और इसके बाद यहाँ पे बोला गया है कि एग्जाम के वन वीक पहले, एग्जाम के वन वीक पहले आप लोगों का एग्जाम सिटी स्टेटस आ जाएगा और एग्जाम के दो दिन पहले आप लोगों का एडमिट कार्ड आ जाएगा। बाकी 14 अप्रैल 2024 संडे को आप लोगों का एग्जाम होगा। प्री एग्जाम या फिर सीबीटी मोड में आपका स्टेज वन एग्जाम जो है संडे 14 अप्रैल को होगा और स्टेज सेकंड मेंस एग्जाम आप लोगों का संडे फिफ्थ मई 2024 को होगा। और पूरे भारत में जो है अलग अलग एग्जाम सिटी सेंटर बनाए गए हैं, पूरे भारत में आप लोगों का एग्जाम जो है होने वाला है। तो ये जो 25 मार्च है, 29 मार्च है, इसे इन्होंने अपडेट किया है और न्यू यहाँ पे डेट दिया है। न्यू डेट मैंने आपको बता दिया है कि 28 मार्च से लेकर 31 मार्च शाम को 5 बजे तक एप्लीकेशन स्टेटस और करेक्शन की डेट रखी गई है। बाकी आप लोगों का एग्जाम से एक हफ्ते पहले एग्जाम सिटी स्टेटस आ जाएगा। तो लगभग सेवन या फिर एट अप्रैल को, सेवन सेवन या फिर एट अप्रैल को आप लोगों का एग्जाम सिटी स्टेटस आ जाएगा और फिर आप लोगों का एग्जाम के दो दिन पहले यानी कि लगभग बारह अप्रैल को या ट्वेल्थ अप्रैल को आप लोगों का एडमिट कार्ड आ जाएगा और फोर्टीन अप्रैल को आप लोगों का प्री ऑनलाइन सीबीटी मोड में स्टेज वन का एग्जाम होगा। धन्यवाद। अभी मैं बात करता हूँ, एक और इम्पोर्टेंट जानकारी दे देता हूँ, मैं आपको बता देता हूँ कि नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे जाओगे तो यहाँ पर भी आपको एप्लीकेशन स्टेटस रिगार्डिंग नोटिस मिल जाएगी, यहाँ से भी आप लोग चेकआउट कर पाएंगे। बाकी बहुत सारे कॉलेज जनरल नोटिस अगर आपने भी नहीं देखा है तो देख लेना। बाकी इंपॉर्टेंट डेट के बारे में मैंने आपको जानकारी दे दी है। अभी एक और अपडेट है, अभी एम्स की कितनी वैकेंसी, जो एम्स की सीट डिटेल्स है या एम्स वैकेंसी जो डिटेल्स है अभी पब्लिश नहीं की गई है। तो एडवर्टाइजमेंट वाले ऑप्शन पे जाओगे तो यहाँ पे आपको नई पेज मिलेगी। यहाँ से आप लोग देखोगे तो सी एन सी आई कोलकाता की कितनी वैकेंसी है इसकी जानकारी मिल चुकी है। A double I P M R Mumbai की भी वैकेंसी है नर्सिंग ऑफिसर, इसकी भी वैकेंसी डिटेल्स आ चुकी है। N I T R D New Delhi की भी वैकेंसी डिटेल्स आ चुकी है। बाकी AIIMS New Delhi and other AIIMS की कितनी वैकेंसी है, किस एम्स में ज़्यादा वैकेंसी है, किस एम्स में कम वैकेंसी है, इसकी जो जानकारी है प्री एग्जाम से पहले वैकेंसी की जो डिटेल्स है आपको मिल जाएगी। बाकी AIIMS New Delhi and other AIIMS, N I T R D, C N C I, A double I P M R, इन सभी की जो नर्सिंग ऑफिसर की जो वैकेंसियां हैं AIIMS NORCET 6 के माध्यम से भरी जाएंगी। एप्लीकेशन स्टेटस आप लोग जल्दी से चेकआउट कर लो। इकतीस मार्च शाम को पाँच बजे तक एप्लीकेशन स्टेटस देख पाएंगे। धन्यवाद।